गूड मॉर्णिंग फ्रेंड्स नमस्कार दोस्तों ये स्टेंडर एट के लिए NCRT के सिलिबस में आपको ये सेकेंड चैप्टर है ठीक है स्टेंडर 6 का 7 का हो चुका है पूरा चैप्टर पढ़ाया हुआ ये स्टेंडर 8 का और इसके बाद 9, 10, 11, 12 तक मैं हिस्टरी परहने वाला हूँ तो आप इस वेडियो को लगातार देखते रही है आपको कंपिटिशन की पूरी तियारी में कराऊंगा सारा चैप्टर 11 का 12 तक का मैं अपलोड करूंगा एक तरफ से मैंने स्टार्ट किया है आप इसको देखते रहिए तो ये वियापार से समराजितक कंपनी क कि सत्ता स्थापित हुई कंपनी की सत्ता मतलब इस चुनिजा कंपनी से इसका ताथ पड़े है ये वियापार से लेकर के समराजितक कैसे इसकी सत्ता स्थापित हो गई इसका उलेख इस पाठ में हम लोग पाएंगे तो मुगल बादशाहों में और अंगजेब आखडी शक सक्तिशाली बादशाह थे मुगल बादशाहों में सबसे सक्तिशाली आखिरी कौन हुए और अंगजेब उन्होंने वर्तमान भारत के एक बहुत बड़े हिस्से पर नियंत्रन स्थापित कर लिया था 1707 में उनकी मिर्त्यू के बाद बहुत सारे मुगल सुबेदार और दिल्ली अधिक दिनों तक प्रभावी के अंदर के रूप में नहीं रास्ता की 18 सदी के उत्तरार तक राजनेतिक छितिजपड अंग्रेजों के रूप में एक नई ताकत उबढ़ने लगी क्या आप जानते हैं कि अंग्रेज पहले पहल एक छोटी सी व्यापारी कम्पनी के रूप में भारत आये थे और यहां के इलाकों पर कबजे में उनकी ज़्यादा दिल्चस्पी नहीं थी शुरू में यहां के इलाकों पर कबजा करने में उनकी ज़्यादा दिल्चस्पी तो फिर ऐसा कैसे हुआ कि एक दिन में इस विशाल समराज के स्वामी बन बैठे इस सद्ध्याई में आप देखेंगे कि यह कैसे हुआ पुर्व में इस्ट इंडिया कंपणी का आना सन सोलह सौ में इस्ट इंडिया कंपणी ने इंगलेंड की महरानी यलिजाबेट पर्थम से चार्टर अर्थात इजाज़त नामा हासिल कर लिया जिससे कंपणी को पूरव से व्यापार करने का अधिकार मिल गया इस इजाजत नामे का मतलब यह था कि इंगलेंड की कोई और व्यापारिक कमपनी इस इस इंडिया कमपनी से खोर नहीं कर सकती थी इस चार्टर के सहारे कमपनी समुद्र पार्क जाकर नए इलाकों को खंगाल सकती थी वहां से सस्ती कीमत पर चीजें खरीद कर उन्हें एरोप में उची कीमत पर बेख सकती थी कमपनिय को दूसरी अंग्रेज व्यापारे कमपणियों से प्रतियसपर्धा का कोई भय नहीं था उस जमाने में वानिजिक कमपनियां मोटे तोर पर प्रतियस्परधा से बच कर ही मुनाफ़ा कमा सकती थी आज अगर कोई प्रतियस्परधी न हो तभी वे सस्ती चीजें खरीद कर उन्हें ज़्यादा कीमत पर बेच सकती थी लेकिन यह शाही दस्तावेज दूसरी एउरोपिये ताकतों को पुरव के बाजारों में आने से नहीं रोक सकता था अंग्रेज दूसरी नहीं आते लेकिन वो अंग्रेज की कमपनी दूसरी नहीं आती लेकिन दूसरे देशों की कमपनी तो आ सकती थी तो ये इस्ट इंडिया कंपनी को इंग्लेंड के तरफ से मिला था छूट मिली थी एक अधिकार मिला था भारत में व्यापार करने का लेकिन दूसरे देशों की कंपनियां आ सकती थी और जो आई भी जब तक इंग्लेंड के सहारे जब तक इंग्लेंड के जहाज अफरीका के पश्चमी तट को छूते हुए केप ऑफ गूड होप का चकर लगा कर हिद महासागर पार करते तब तक पूर्तगालियों ने भारत के पश्चमी तट पर अपनी उपस्थिती दर्ज करा दी थी मतलब सबसे पहले भारत में आये थे एरोपियन कौन तो वो थे पूर्तगाली वो अंग्रेजों के आने के पहले ही भारत में आ गए ये आपको महतपूर्ण पॉइंट है विवे गुवा में अपना ठिकाना बना चुके थे पूर्तगाल के खोजी यात्री वासको डी गामा ने ही वासको डी गामा या दागामा इसमें लिखा है 1498 में पहली बार बहारत तक पहुँचने के इस समुद्री मर्क का पता लगाया था 17 में श्रताबजी की शुरुवात तक डॉच भी हिंद महासागर में वियापार की संभावनाएं तलासने लगे थे डॉच लगिन वो सबसे पहले आए थे पूर्तगाली वासको डी गामा कुछी समय बाद फ्रांसियुसी वियापारी भी सामने आ गया समस्या यह थी कि सारी कमपनियां एक जैसी चीजें ही खड़िदना चाहती थी यूरोप के बाजारों में भारत के बने बारीक सूती कपड़े और रेशम की जबरदस्त मांग थी इनके अलावा काली मिट चलांग, इलाइची और दाल चीनी की भी जबरदस्त मांग रहती थी यूरोपिय कमपनियों के बीच इस बढ़ती परतिसपरधा से भारतिय बाजारों में इन चीजों की कीमतें बढ़ने लगी और उन से मिलने वाला मुनाफ़ा गिरने लगा, अब इन व्यापारी कमपनियों के फलने पूलने का यही एक रास्ता था कि वे अपनी परतिसपरधी कमपनियों को खत्म कर दें लिहाजा बाजारों पर कबजे की इस होर ने व्यापारी कमपनियों के बीच लड़ाईयों की शुरुआत कर दी 17 और 18 सदी में जब भी मौका मिलता कोई सी एक कमपनी किसी दूसरी कमपनी के जहाज डुबो देती रास्ते में रुकावटें खड़ी कर देती और माल से लड़े जहाजों को आगे बढ़ने से रोक देती यह व्यापार हत्यारों की मदद से चल रहा था और व्यापारिक जोकियों को किले बंदी के जड़िये सुरक्षित रखा गया था अपनी बस्तियों पर किले बंद करने को किले बंद करने और व्यापार में मुनाफ़ा कमाने की इन कोशिचों के कारण अस्ताणी शाषकों से भी तकराव होने लगे इस प्रकार व्यापार और राजनीती को एक दूसरे से अलग रखना कमपनी के लिए मुश्किल होता जा रहा था आएएं देखें कि एक कैशे हुआ इसलिए सुरक्षा के लिए व्यापार और राजनीती दोनों पर दखल कर लिया इस टिंडिया कमपनी में शुरू में सपाल रहे। इस टिंडिया कमपनी जो अंग्रीजी कमपनी थी इस टिंडिया कमपनी बंगाल में व्यापार शुरू करती है, पहली इंगलिषि major 1551 में हुगली नदी के किनारे शुरू ही कंपनी के व्यापारी यहां से यहीं से अपना काम चलाते थे इन व्यापारियों को उस जमाने में फैक्टर कहा जाता था फैक्टर मतलब व्यापारी जो कंपनी के व्यापारी थे इस फैक्टरी में वेर हाउस था जहां निर्यात होने वाली चीजों को जमा किया करता जाता था यहीं पर उसके दफसर थे जिनमें कमपणी के अफसर बैठते थे जैसी जैसे व्यापार फैला कमपणी ने सौधागरों और व्यापाडियों को ठक्टडियों के आसपास आकर बसने के लिए प्रेडित किया 1696 तक कमपणी ने इस आबादी के चारों तरफ एक किला बनाना शुरू कर दिया था दो साल बाद उसने मुगल अफसरों को रिशुवत देकर तीन गाउं की जमीनदारी भी खड़िद ली इन में से एक गाउं काली काता था जो बाद में कलकता बना अब इसे कोलकता कहा जाता है कमपणी ने मुगल समराट और अंग्जेब को इस बात के लिए भी तयार कर लिया कि वह कमपणी को बिना शुल्क चुकाए व्यापार करने का फरमान जारी कर दें फरमान मतलब आदेश शाही आदेश कमपणी ज्यादा से ज्यादा रियायते हासिल करने और पहले से बनी के जो अफसर निजी तोर पर व्यापार चलाते उन्हें यह चुट नहीं थी लेकिन उन्होंने भी शुल्क चुकाने से इंकार कर दिया इसे से बंगाल में राजस वसूली बहुत कम हो गई ऐसे में भला बंगाल के नवाब मुर्शीद कुली खान का विरूद क्यों न गया था और अंग्जेब की मिर्ट्व के बाद बंगाल के नवाब अपनी ताकत दिखाने लगे थे उस समय दूसरी शेत्री ताकतों की स्थिती भी ऐसी ही थी मुर्शिद कुली खान के बाद अली वर्दी खान और उसके बाद सिराज दौला बंगाल के नवाब बने यह किलेबंदी को बर्हाने से रुक दिया कमपनी उस पर धोखा धरी का आरोप लगाते हुए उन्होंने दलील दी कि उसकी वजह से बंगाल सरकार की राजस वसूली कम होती जा रही है और नवाबों की ताकत कमजूर पर रही है कमपनी टेक्स चुकाने को तयार नहीं थी उसक कुमानित करने का प्रयास किया कमपनी का कहना था कि स्थानी अधिकारियों की बेतुकी मांगों से कमपनी का व्यापार तबाह हो रहा था व्यापार तभी फुल सकता है जब सरकार शुर्क हटा ले कमपनी को इस बात का भी यकीन था कि अपना व्यापार फैलाने के लिए उ अंतता इंटेक्रावों के परिनती पलासी के प्रसिद जुद्ध के रूप में हुई पलासी का जुद्ध है ये बहुत बड़ी घटना है 1756 में अली वर्दी खान की मिर्तु के बाद सुराजुद्ध दौला बंगाल के नवाब बने कमपनी को सुराजुद्ध दौला की ताकत से काफी भय था सुराजुद्ध दौला की जगा कमपनी एक ऐसा कटपुतली नवाब चाहती थी जो उसे व्यापारिक रियायते कमपनी ने प्रयास किया था कि सुराजुद्ध दौला के प्रतिदौंदियों में से किसी को नवाब बना दिया जाए कमपनी को कम्याबी नहीं मिली जबाब में सिराजु दौला ने होक्म दिया कि कमपनी उनके राज के राजनेतिक मामलों में टांग अराना बंद कर दे किलेबंदी रोके और बाकाइजा राजास तो चुका है जब दोनों पक्ष पीशे हटने को तियार नहीं हुए तो अपने तीस हजार सिपाहियों के साथ नवाब ने कासिम बाजार की में अंगलिश फैक्टरी पर हमला बोल दिया नवाब की फाजों ने कमपनी के अपसरों को गिरफतार कर लिया गोदाम पर ताला डाल दिया अंग्रेजों के हथियार छिल लिया और जहाजों को घेरे में ले लिया उसके बाद नवाब ने कमपनी के कलकत्ता इस्टित किले पर कबजे के लिए उधर का रुख किया कलकता के हाथ से निकल जाने की खबर सुनने पर मदरास में तैनात कमपनी के अफसरों ने भी रोबर्ट कलाईव के नितरतों में सेनाओं को रावना कर दिया इस सेना को नौसेनिक बेड़े की मदद भी मिल रही थी इसके बाद नवाब के साथ लंबे समय तक सौधे बाजी चली आखिर कार 1757 में रोबर्ट कलाईव ने परासी के मैदान में सिराजुद्दौरा के खिलाफ कमपनी की सेना का नितरत्व किया नवाब सिराजुद्दौरा की हार का एक बड़ा कारण उसके सेनापतियों में से एक सेनापती मीर जाफर की कारगुजारियां भी थी मीर जाफर की टुकडियों ने स्चुद्ध में हिस्सा नहीं लिया रोबर्ट कलाइब ने कहकर उसे अपने साथ मिला लिया था सिराजुद्दौला को हटा कर मीर जाफर को नवाब बना दिया जाएगा इस प्रकार मीर जाफर ने सिराजुद्दौला से ग्रत दाड़ी की जिसे यहां कलाईब के नित्रत में बे इस्ट इंडिया कमपनी विजाई हुई संपढ़नता का आश्वासन इंग्लेंड के लोग इस्ट इंडिया कमपनी की शाशकिये महत्वकांग्छाओं को संदिह और अविश्वास से देखते थे पलासी की लड़ाई के बाद रोबर्ट कलाईब ने अंग्रेज संपराट के एक मुख विदेश मंतरी विलियम पिट को साथ जनवरी 1769 को कलकते में चिठी भेजी थी लेकिन इतनी विशाल सत्ता एक वानिजी कमपनी के लिए बहुत बड़ी बात होगी मैं खुद यह सुचकर अभी भूत हूँ इन सम्रिद सिर्यासतों पर पूरा कबजा हासिल करने में कोई परशानी नहीं आएगी अब मैं यह फैसला आप पर छोड़ता हूँ कि क्या सालाना बीस लाख स्टरलिंग की आमदनी और तीन प्रांतों का कबजा कोई ऐसी चीज है जिसमों इतना सोड मचाना उचित हो पलासी की जंग इसलिए महत्वपूर्ण मानी जाती है क्योंकि भारत में कंपनी की पहली बड़ी जीत थी पलासी की जंग के बाद सिराजुद्दौला को मार दिया गया और मीर जाफर नवाब बना कंपनी अभी भी शासन की जिम्मेदारी संभालने को त्यार नहीं थी उसका अमूल उद्देश तो व्यापार को फैलाना था मंगर यह काम अस्थानिये शासकों की मदद से बिना लड़ाई लड़े ही किया जा सकता था तो किसी राज्य को सीधे अपने कबजें में लेने की क्या जरूरत थी जल्दी ही कंपनी को एहसास होने लगा कि यह रास्ता भी आसान नहीं है कठपुतली नवाब भी हमेशा कंपनी के इशारों पर नहीं चलते थे अखिर कर उन्हें भी तो अपनी प्रजा की नजर में सम्मान और सम्प्रभूता को दिखावा करना पड़ता था तो फिर कंपनी क्या करती जब मीर जाफर ने कंपनी का विरोध किया तो कंपनी ने उसे हटा कर मीर कासिम को नवाब बना दिया जब मीर कासिम परिशान करने लगा तो बकसर की लड़ाई शतर सो चोंसट में उसको भी हटाना पड़ा उसे बंगाल की से बाहर कर दिया गया और मीर जाफर को दोबारा नवाब बनाया गया अब नवाब को हर महीरे पांच लाख रूपए कमपनी को चुकाने थे कमपनी अपने साइनिक खर्चों से निपटने व्यापारिक जरूरतों तो था अन्य खर्चों को पूरा करने के लिए और पैसा चाहती थी कमपनी और ज्यदा इलाके तथा और ज्यदा कमाई चाहती थी 1765 में जब मीर जाफर की मिटती हुई तब तक कमपनी के इरादे बदल चुके थे कठपुदली नवाबों के साथ अपने खड़ाब अन्भावों को देखते हुए कलाइब ने ऐलान किया कि अब हमें खुद ही नवाब बनना पड़ेगा अखिरकार 1765 में मुगल समराट ने कमपनी को ही बंगाल प्रांत का दीवान नियुक्त कर दिया दीवानी मिलने के कारण कमपनी को बंगाल के विशाल राजस्व संसाधनों पर नियंतरन मिल गया था इस तरह कमपनी की एक पुरानी समस्या हल हो गई थी 18 सदी की शुरुआत से ही भारत के साथ उसका व्यापार बढ़ता जा रहा था लेकिन उसे भारत में ज़्यादातर चीजें ब्रिटेन से लाए गए सोने और चांदी के बदले में खड़ी दिनी पड़ती थी उसकी वज़ा ही थी कि उस समय ब्रिटेन के पास भारत में बेचने के लिए कोई चीज नहीं थी पलासिकी जंग के बाद ब्रिटेन से सोने की निकासी कम होने लगी और बंगाल की दिवानी मिलने के बाद तो ब्रिटेन से सोना लाने की जरूरत ही नहीं रही अब भारत से होने वाली आमदनी के सहारे ही कमपनी अपने खर्चे चला सकती थी, इस कमाई से कमपनी भारत में सूती और रेशमी कपड़ा खरीद सकती थी, अपने फोजों को संभाल सकती थी और कलकते में किलों और दफ्तरों के निर्मान की लागत उठा सकती थी, कमपनी के के अफसर नवाब बैठें कम्पनी के अफसर नवाब बैठें अब कम्पनी के अफसर जो थे वे नवाब बन गए नवाब पहले नवाब थे शिराजुद्दौला साहिब अब उनको हटा दिया गया उनका नाश हो गया और अब कमपनी के अफसर नवाब बन बैठे नवाब बनने का क्या मतलब था मतलब बंगाल के लोकल जो नवाब थे उनको हटा दिया और कमपनी ने साड़ी सत्ता अपने हाथ में ले ली तो नवाब बनने का क्या मतलब था इसका एक मतलब तो यही था कि कमपनी के पास आप सत्ता और ताकत थी लेकिन इसके कुछ और फायदे भी थे कमपनी का हर करमचारी नवाबों की तरह जीने का खुआप देखने लगा था पलासी के युद्ध के बाद मंगाल के असली नवाबों को इस बात के लिए बद्ध कर दिया गया कि वे कमपनी के अफसरों को निजी तोफ़े के तोर पर जमीन और बहुत सारा पैसा दें खुद रोबर्ट कलाइब ने ही भारत में बेहिसाब दौलत जमा कर ली थी 1743 में जब वह इंग्लेंड से मदरास अब चिनेज जिसका नाम है आया था तो उसके उमर 18 साल थी 1763 में जब वह दो बार गौडनर बनने के बाद हमेशा के लिए भारत से रवाना हुआ तो वहां उसकी दौलत चार सो एक चालिस हजार चालिस लाख एक हजार एक सो दो पौंड के बराबर थी मतलब वो कितना पैसा कमाया यहां बंगाल से दिल्चस्प बात यहा है कि गौडनर के अपने दूसरे काड़ काल में उसे कमपनी के भीतर फैले भष्टाचार को खत्म करने का काम सौपा गया था लेकिन 1772 में बीटी संसद में उसे खुद भष्टाचार के आरोपों पर अपनी सफाई देनी पड़ी सरकार को उसकी अकूत संपत्ती के सुरूत संदिहास्पत लग रहे थे उसे भष्टाचार आरोपों से बड़ी तो कर दिया गया लेकिन 1774 में उसने आत्महत्या कर ली एक कलाइब लॉइड की एक लॉड कलाइब की ये कहानी है इस तरह से उसका अंध हुआ उसने अंध में आत्महत्या कर ली कमपणी के सभी अफसर कलाइब की तरह दौलत इकठा नहीं कर पाए बहुत सारी बीमाडियों और लड़ाई के कारण कम उम्र में ही मौत का निवाला बन गए इसके अलावा उन सभी को वरस्ट और बेईमान मानना भी सही नहीं होगा उनमें से बहुत सारे अफसर सधारन परवारों से आये थे उनकी सबसे बड़ी इच्छा बस यही थी कि वे भारत में ठीक ठाक पैसा कमाएं और बिटेन लोट कर आराम के जिन्दगी बसर करें जो जीते जी धन दौलत लेकर वापस लोट गए उन्होंने वहाँ आलिशान जीवन जिया उन्हें वहाँ के लोग नवाव कहते थे या भारतिये शब्द नवाव का ही अंग्रेजी संसकरन बन गया था उन्हें लोग अक्सर नए अमीरों और समाजिक हस्यत में रातों रात उपर आने वाले लोगों के रूप में देखते थे नाटकों और कार्टूनों में उनका मजाक उड़ाया की जाता था कमपनी का फैलता सासन यदि हम 1757 से 1857 के बीच इस चिन्रिया कमपनी के दौरा भारतिये राज्यों पर कबजे के प्रकडिया को देखें तो कुछ महतपूर्ण बातें सामने आती हैं किसी अंजान इलाके में कमपनी ने सीधे सैनिक हमला प्राया नहीं किया उसने किसी भी भारतिये रियासत का अधिगरहन करने से पहले विभिन राजनितिक और आर्थिक और कुटनितिक साधनों का इस्तेमाल किया बकसर की लराई सत्रहसौ चौटनितिक के बाद कमपनी ने भारतिये रियासतों में रिजिजिजिजन्ट तैनात कर दिये ये कमपनी के राजनितिक या व्यावसाइक परतिनिधी होते थे रेजिजेंट उनका कम कमपनी के हीतों की रक्षा करना और उन्हें आगे बरहना था रेजिजेंट के माध्यम से कमपनी के अधिकारी भारतिय राज्यों के भीतर मामलों में भी दखल देने लगे थे अगला राजा कौन होगा किस पत पर किसको बिठाया जाएगा इस तरह की चीजें भी कमपनी के अफसर ही तरह करना चाहते थे कई बार कमपनी ने रियासतों पर सहायक संदी भी थोप दी जो रियासत इस बंदोबस्त को मान लेती थी उसे अपनी सुखंदर सेनाएं रखने का धिकार नहीं रहता था उसे कमपनी की तरफ से सुरक्षा मिलती थी और सहायक सेना के रख रखाव के लिए वह कमपनी को पैसा देती थी अगर भारतिय शाषक रखम आदा करने में चूप जाते थे तो जुर्माने के तोर पर उनका इलाका कमपनी अपने कबजे में ले लेती थी उदाहरन के लिए जब रिचार्ड वेलेजली गवर्नर जिनरल था उस समय अवद के नवाब को अठारा सो एक में अपना आधा इलाका कमपनी को सौपने के लिए मजबूर किया गया क्योंकि नवाब सहायक सेना के लिए पैसा अदा करने में चुक गय थे इसी आधार पर हाइदराबाद के भी कई इलाके छीन लिए गए गए टिपू सुल्तान शेरे मैसूर टिपू सुल्तान को शेरे मैसूर कहा जाता है जब कमपनी को अपने राजनितिक और आर्थिक हितों पर खत्रा दिखाई दिया तो कमपनी ने प्रत्यक्ष सैनिक टकडाव का रास्ता भी अपनाया दक्षिन भारतिये राज मैसूर के उदाहरन से यह बात समझी जा सकती है हैदर अली शासनकाल सतरह सो एकसर से सतरह सो बैरासी और उनके विख्यात पुत्र टिपू सुल्तान शासनकाल सतरह सो बैरासी से सतरह सो नियन्यानवे जैसे शक्तिशाली शासकों के नित्रतों मैसूर काफी ताकतवर हो चुका था मालावार तट पर होने वाला व्यापार मैसूर रियासत के नियंद्रन में था जहां से कंपनी काली मिर्च और इलाइची खड़िती थी सतरह सो पचासी में टिपू सुल्तान ने अपने रियासत में पढ़ने वाले बंदर गाहों से चंदन की लकडी काली मिर्च और इलाइची का निर्यात रोक दिया सुल्तान ने अस्थानिय सोदागरों को भी कंपनी के साथ कारोबार करने से रोक दिया टीपू सुल्तान ने भारत में रहने वाले अग फ्रांसिसिक व्यापाडियों से घनिष्ट संबंध विक्सित किये और उनकी मदद से अपनी सेना का आधुनीकी करण किया सुल्तान के इन कदमों से अंग्रेज आग बबूला हो गया उन्हें हैदर अली और टीपू सुल्तान बहुत महत्वा कांग्शी घमंडी और खतरनाक दिखाई देते थे अंग्रेजों को लगता था कि ऐसे राजाओं को निंतरित करना और कुछलना जरूरी है फलसुरूप महसूर के राजा के साथ अंग्रेजों की चार बार जंग होई 1767-789, 80-84, 90-92 और 1799 त्रीरंग पट्टम की आखरी जंग में कमपणी को सफलता मिली अपनी राजधाने की रक्षा करते हुए टीपू सुल्तान मारे गए और मैसूर का राजकाज पुराने वोडियार राजवन्ष के हाथों में सौप दिया गया इसके साथ ही मैसूर पर भी सहायक संधी थोप दी गई मराठों से लड़ाई अब ये मराठों से लड़ाई भी इस अवधी की एक महतवपूर्ण घटना थी अठाराही शताबदी के आखिर से कमपणी मराठों की ताकत को भी काबू और खत्म करने के बाड़े में सोचने लगी थी 1771 में पानीपत की तिसी लड़ाई में हाड के बाद दिल्ली से देश का शासन चलाने का मराठों का सपना चूर चूर हो गया उन्हें कई राज ने में बांट दिया गया इन राज यों की बागडोर सिंधिया होलकर गायकवाड और भौसले जैसे अलग अलग राजवांशों के हाथों में थी ये सारे एक पेशवा, पेशवा सर्वोच मंत्री के अंतरगत एक कन्फेडरेसी राज मंदल के सदस्य थे पेशवा इस राज मंदल का सैनिक और प्रशाशकिये प्रमुक होता था और पूने में रहता था माहाद जी शिंधिया और नाना फरानीस 18 सदी के आखिड के दो प्रसिद्ध मराठा युद्धा और आजनितिक गे थे एक के बाद एक कई युद्धों में कमपनी ने मराठा को ढूटने टेकने पर मजबूर कर दिया पहला जुद्ध 1762 में साल बाई संधी के साथ खत्म हुआ इसमें कई कोई पक्ष नहीं जीत पाया दूसरा अंग्रेज मराठा जुद्ध 18 सो तीन से पांच तक कई मोर्चों पर लड़ा गया इसका नतीजा यह हुआ कि उडिशा और यमुना के उत्तर में इस्थित आगड़ा और दिल्ली सहित कई भूभाग अंग्रेजों के कबजे में आ गया अंतरता 18 सो 17 से 19 के तीसरे अंग्रेज मराठा जुद्ध में मराठों की ताकत को पूरी तरह कुचल दिया गया पेशवा को पूरे से हटा कर कानपूर के पास भीचूर में पैंसन प्रभी दिया गया अब विंधे के रक्षिन में इस्थित पूरे भूभाग पर कंपनी का नियंत्रन हो चुका था सर्वोच्चता का दावा उपरोक्त विबरन से सपस्थ है कुनिस्वी सदी की तक गौर्णर जेनरल थे के नित्रत में सर्वच्चता की एक नीती शुरू की गई कंपनी का दावा था कि उसकी सत्ता सर्वच्च है इसलिए वह भारतिये राज्यों से उपर है अपने हितों की रक्षा के लिए वह भारतिये रियासतों का अधिग्रहन करने या उनको अध परक्रिया बेरोक टोक नहीं चली उधारन के लिए जब अंग्रेजों ने कित्तूर फिलहाल करनाटक में एक के छोटे से राज्यों को कबजे में लेने का प्रयास किया तो राणी चन्नम्मा ने हथियार उठा लिये और अंग्रेजों के खिलाफ आंदोलन शेर दिया अठा प्रति रोज जारी रखा चोतरफा समर्थर और सहायता से उन्होंने बहुत सारे ब्रेटिस ट्रेविरों और दस्तावेजों को नश्ट कर दिया आखिर कर उन्हें भी अंग्रेजों ने पकर कर अठारा सो तीस में फांसी पर लटका दिया प्रतिरों के ऐसे कई दूसरे कंपणी को भाय था कि कहीं रूस का प्रभाव पूरे एसिया में फायल कर उत्तर पश्टिम से भारत को भी अपनी चापेट में न ले ले इसी डर्स के चलते अंग्रेज अब उत्तर पश्टिम भारत पर भी अपना निहंत्रन अस्थापित करना चाहते थे साथ एक लंबी लड़ाई लड़ी और ये वहाँ परत्यक्ष कंपणी शाषन अस्थापित कर लिया 1843 में सिंध भी कबजे के में आगया इसके बाद पंजाब की बाड़ी थी और यहां महराजा रंजीर्ट सिंग ने कंपणी की दाल नहीं गलने दी 1849 में उनकी मिर्टू के बाद इस रियासत के साथ दो लंबी लड़ाईयां हुई और आखिरकर 1849 में अंग्रेजों ने पंजाब का भी अधिग्रहन कर लिया विलय की निती अधिग्रहन की आखरी लहर 1848 से 1856 के बीच गवर्नर्ण जेनरल बने लॉड डल हौजी के शासनकाल में चली लॉड डल हौजी ने एक नई निती अपनाई जिसे विलय निती का नाम दिया गया यसे ध्यानत इस तरक पर अधारित था कि अगर किसी शाशक की मिर्टू हो जाती है और उसका कोई पूरुश वारिश नहीं है तो उसकी रियासत हरप कर ली जाएगी यानि कमपनी के अवध को भी अपने नियंतरण में ले लिया इस बार अंग्रेजों ने एक नया तरक दिया उन्होंने कहा कि वे अवध की जनता को नवाब के कुशाशन से आजाद करने के लिए करतव से बंधे हुए हैं इसलिए वे अवध पर कबजा करने को मजबूर हैं अपने प्रिये से हटाया गया उसे देखकर लोगों में गुस्सा और भड़क उठा और अवध के लोग भी 1857 के महान विद्रोह में शामिल हो गया नाय शासन के स्थापना गवर्णर जेनरल वार्डीन हैस्टिंग्स उन बहुत सारे महत्रपुर्ण व्यक्तियों में से थे जिनका जिन्होंने कंपणी की ताकत फैलाने में अहम भूंका अदा की थी वर्रेन हैस्टिंग्स के समय तक आते आते कंपणी ने न केवल बंगाल बलकि बंबाई और मदरास में भी सत्ता हासिल कर चुकी थी बिर्युटिस इलाके मोटे तौर पर प्रसासिये किये इकाईयों में बटे हुए थे इन्हें प्रेजिडेंसी कहा जाता था उस समय तीन प्रेजिडेंसी थी मंगाल मदरास और बंबाई हर एक का शासन गवर्णर के पास होता था सबसे उपर गवर्नर जेनरल होता था वारेन हेस्टिंगस ने कई प्रसासकी सुधार किये नियाय के शतर में उसके सुधार खास तोर से उलेखनी है थे 1772 से एक नई नियाय व्यवस्था अस्थापित की गई इस व्यवस्था में प्रावधान किया गया कि हर जिले में दो अदालते होंगी फौजदारी अदालत और दीवानी अदालत दीवानी अदालतों के मुखिया यूरोपिये जिला करेक्टर होते थे मौलवी और हिंदू पंडित उनके लिए भारतिये कानूनों की वियाख्या करते थे फौजदारी अदालतें कभी भी काजी और मुफ्ती के ही अंतरगत थी फौजदारी अदालतें अभी भी काजी और मुफ्ती लेकिन वे भी कलेक्टर के निगरानी में काम करते थे जब एक बड़ी समस्या यह थी एक बड़ी समस्या यह थी कि ब्रामन पंडिते घर में शास्त्र की अलग-अलग शाखाओं के हिसाब से अस्थानिय कानूनों की अलग-अलग व्याख्या कर देते थे इस भिन्दता को खत्म करके समरूपता लाने के लिए 775 मेें 11 पंडितों को भार्तिय कानूनों का संकलन त्यार करने का काम सुपा गया N.B. Hald Head ने इस संकलन का अंग्रेजी में अनुबाद किया ये L.B. Hald Head ने इसका अंग्रेजी में अनुबाद किया भात्तिय कानूनों का है संकलन तयार करने को का काम सौपा गया 1778 तक ये नयायद हिसों के लिए मुसलिम कानूनों की भी एक साहिता तयार कर ली गई थी 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट के तहट एक नए सरवच नयायाले के स्थापना की गई जिसके अलावा कलकत्ता में अपीलिया जा अदालत सुधर निजामत अदालत की भी स्थापना की गई भार्तिय जिले में करेक्टर सबसे बड़ा उहदा होता था जैसा की नाम से ही पता चलता है जिसका मुख्य काम लगान और कोड इकठा करना था नयाय अधीशों पुलिस अधिकारियों और दारोगा की सहायता से जिले में कानून ब्यवस्था बनाय रखना होता था उसका काड़ाले करेक्टरेट सत्ता और सनक्षन का नयाकंदर बन गया था इसने पुराने सत्ताकंदरों को हाश्य पर ढकेल दिया अब हम कमपनी की फौज के बारे में पढ़ेंगे कंपनी के साथ भारत में शाषन सुधार के नए विचार तो आए लेकिन उसकी असली सत्ता सैनिक ताकत में थी मुगल फोज मुख्य रूप से घुर सवार और पैदल सेना भी थी उन्हें तिरंदाजी और तलवारबाजी का प्रस्रिक्षन दिया जाता था सेना में सवारों का दबदबा हो रहता था और मुगल समराजी को एक विचाल पेशेवर प्रस्रिक्षन वाली पैदल सेना की जरूरत महसूस नहीं होती थी गडामीन इलाकों में सहस्त्र किसानों की बड़ी संख्या थी अस्थानिये जमीनदार मुगलों को जरूरत पढ़ने पड़ पैदल सिपाही मुहया कड़ाते थे 18 सदी में जब अवद और बनारस जैसी रियासतों में किसानों को भरती करके उन्हें पेशेवर सानिक प्रस्रिक्षन दिया जाने लगा तो वह सूरत बदलने लगी इस टिया कंपणी ने जब अपनी सेना के लिए भरती शुरू की तो उसने भी यही तरीका अपनाया अंग्रेज अपनी सेना को सिपोयर जो भरतीय शब्र सिपाही से ही बना है आर्मी कहते थे 1820 के दशक में जैसे युद्ध तकनिक बदलने लगी कंपणी की सेना में घुरसवार टुकडियों की जरूरत कम होती गई इसकी वज़ा यह थी कि ब्रिटिस समराज बर्मा अफगानिस्तान और मिस्र में भी लग रहा था जहां सिपाही मस्केट तोरेदार बंदूग और मैचलोक से लैस होते थे कंपणी की सेना के सिपाहियों को बदलती सैनिक अवशक्ताओं का ध्यान रखना पड़ता था और अब उसकी पैदल टुकड़ी ज़्यदा महतरपूर्ण होती जा रही थी 19. सदी की सुरुवात में अंग्रेज एक समरूप सैनिक संस्कृति विक्सित करने लगे थे सिपाहियों को एरोपिय धंग का पर्शिक्षन अभ्यास और अनुशाषन सिखाय जाने लगा अब उनका जीवन पहले से भी ज़्यादा नियंतरित था इस कोशिश में कभी कभी समस्याई भी आ जाती थी क्योंकि पेशेवर सिपाहियों की सेना खड़ा करने के चक्कड में अंग्रीज कई बार जाती और समुधाय की भावनाओं को नजर अंदाज कर देते थे भला लोग अपनी जाती और धार्मिक भावनाओं को इतनी आसानी से कैसे छोड़ सकते थे क्या वे खुद को अपनी अपने समुदाय का सदस मानने की बजाए शिर्फ सिपाही मान सकते थे सिपाही क्या महसूस करते थे अपने जीवन और अपनी पहचान यानि वे कौन है इस बात के अहसास में जो बदलाव आ रहे थे उनको सिपाहियों ने किस तरह देखा 1857 का विद्रोह हमें सिपाहीयों की इस दुनिया की जलक दिखाता है इस विद्रोह के बारे में आप अध्याय पांच में परहेंगे निस्कर्स क्या निकलता है इस टुनिया कंपणी एक वियापाडिक कंपणी से बढ़ते बढ़ते एक भागोलिक अपनिवेशिक शक्ती बन गई उनिस्वी सदी की सुरुवात में नई भाफ तकनिक के आने से यह प्रकडिया और तेज हुई तब तक समुद्र मार्ग से भारत पहुंचने में 6-8 माह का समय लग जाता था भाफ से चलने वाले जहाजों ने यह यात्रा तीन हफ्तों में समिट दी इसके बात तो ज्यादा से ज्यादा अंग्रेज और उनके परिवाड भारत जैसे दूर देश में आने लगे 1857 तक भारतियों महादूइप के 63% भुभाग और 78% आबादी पर कंपणी का सीधा शासन अस्थाप्रित हो जुगा था इस देश के शेष भुभाग और आबादी पर कंपणी का प्रत्यक्ष प्रभाव था इस प्रकार व्याओहारिक अस्तर पर इस्टिया कंपणी पूरे भारत को अपने नियंद्रण में ले चुकी थी लक्षीन अफ्रिका में दास्थ व्यापार डच व्यापारी 17 सदी में दक्षिन अफ्रीका पहुंचे जल्द ही दास व्यापारी शुरू किया लोगों को बंधक बनाकर जंजीरों में बांद कर दास बजारों में बेचा जाने लगा 1834 में दास पर्था के अंत के समय अफ्रीका के लक्षिनी सीरिय पर इस्थित केप में निजी स्वामितों में दासों की संख्या 36774 थी 1824 में केप आने वाले एक यात्री ने वहीं होने वाली नीलामी के आँखों देखा वेवरा परसूत किया है यह मालूम होने पर कि पशूमों के रसूत पादों की नीलामी होने वाली है हमने अपने गाड़ी नए बैल खरीदने के लिए रोक ली नीलामी के माल में एक स्तरी दास और उनके तीन बच्चे थे किसानों ने पशूमों के समान ही उन्हें पढखा उन्हें अलग-अलग खड़ीदारों को बेच दिया गया माने चिंता वेदन और आंसु भड़ी आँखों से बच्चों की तरफ देखा दुखी व्याकुल मा बाप से चिपक गए यह दिरिस दिल को पिगलाने वाला था इसके विपरीत मजूद दर्सकों के चेहरे हसते हुए एवंग असमवेदन शील थे ठीक है तो यह आपको एस्टेंडर एट का सेकेंड पार्ट कम्प्लीट हुआ इसके बाद तीसरा पढ़ाएंगे इस तरह से 9 10 11 12 का सारा चैप्टर अप्लूट किया जाएगा आप प्लीज इसको देखते रहिए आपको हर कंप्यूटिटिव एक्जाम में NCRT की इतिहास की पुस्तक पढ़ने के लिए कहा जाता है इसी को ध्यान में रखते हुए मैं 12 तक का सारा चैप्टर अप्लूट कर दूँगा 6 और 7 का अल्रेडी अप्लूट हो चुका है एक क्लास 8 का हो रहा है सेकंड चैप्टर अप्लूट हो जाएगा उसके बाद प्रस्टों का सीरीज बनाएंगे और आपकी सहायता के लिए इसको प्रस्टों करेंगे अज आपने इसको देखा इसके लिए थैंक यू आपका दिन मंगा